Hey everybody and welcome back to anybody can learn GK. आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे वो क्वेश्चन जो यूपीएससी और State PCS के अंदर रिपीटेडली पूछे गए हैं मुगल्स टाइम के ऊपर। यानी कि जब मुगल काल चल रहा था उस टाइम पे Music के बारे में क्वेश्चन आते हैं, उनके इस टाइम के Literature के क्वेश्चन आते हैं, Painting के, Administration के। तो ये क्वेश्चन हम लोग देखने वाले हैं जो काफ़ी बार एग्जाम में यूपीएससी में और पीसीएस में पूछे गए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। और हाँ, अगर आप लोगों की मुगल काल के टाइम की हिस्ट्री की जीके अच्छी है तो आप लोग इसको as a Mock test treat कर सकते हैं। यानी कि मैं क्वेश्चन लाऊंगा, जैसे मान लीजिए पहला क्वेश्चन ये है, आप वीडियो को पॉज कर कर इसका आंसर दीजिएगा। इन केस अगर आपका आंसर गलत भी होना हुआ तो यहीं गलत हो जाएगा, और एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है मान लीजिए तो आपका एग्जाम में सही रहेगा। यानी कि आप यहीं पर इसको as a Mock test attempt कर सकते हैं। और अगर आप Mock test अटैम्प्ट कर रहे हैं तो साथ में अपना Score भी Share करें एंड में कमेंट सेक्शन के अंदर। सबसे पहला क्वेश्चन है कि मुगल पीरियड के अंदर, जिसको आज हम डिस्ट्रिक्ट बोलते हैं एक एरिया को, तो उस समय पर डिस्ट्रिक्ट को क्या बोलते थे? तो भाई पहली बात तो ये कि अगर मैं अकबर के टाइम की बात करूं, उस समय पर अकबर का जो राज्यकाल था वो बारह प्रोविंसेस यानी कि सूबा यानी कि बारह स्टेट के अंदर फैला हुआ था, क्योंकि पंजाबी में सूबा मतलब स्टेट होता है भाई। और अगर मैं डिस्ट्रिक्ट की बात करूं भाई तो डिस्ट्रिक्ट को बोलते थे सरकार। तो इस हिसाब से आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी, यानी कि डिस्ट्रिक्ट को मुगल काल के अंदर सरकार कहा जाता था। Moving on to the next question, Mughal period के अंदर आर्मी के हेड को क्या कहा जाता था? तो आर्मी के हेड को बोला जाता था भाई ऑप्शन नंबर बी, मीर बख्शी। और मीर बख्शी ही एम्परर को, यानी कि जो भी राज्य का मालिक है, यानी कि मान लीजिए अकबर की बात कर रहा हूं तो एम्परर अकबर हो गया, उसको रेकमेंड करता था कि मिलिट्री में किसको अपॉइंट करना है, किसकी प्रमोशन करनी है। That means chief को बोलेंगे Mir Bakshi, option number B. Next है मुगल Administration के अंदर मुहतासिब क्या था? क्या वो एक मिलिट्री ऑफिसर था, हेड ऑफ फॉरेन अफेयर्स था, and officer in charge of public morale था, या ऑफिस ऑफ कोरेस्पोंडेंस डिपार्टमेंट था? तो भी एक तरह से वो क्या था, पुलिस कम जज था। That means we can say वो एक ऑफिसर था जो पब्लिक मोरल्स पे काम करता था। यानी कि उसकी ड्यूटी थी कि बाजार के अंदर जो भी चीज़ें लग रही हैं वहाँ पर उनकी जो है पहरेदारी, उनको पेट्रोलिंग वहाँ करनी थी। यानी कि आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, मुहतासिब। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, what was the principal source of state income in Mughal India? Mughal काल के दौरान जो टोटल मतलब कि रेवेन्यू जनरेट होता था, इनकम होती थी, तो उसका प्रिंसिपल सोर्स क्या था? तो उस समय पर भाई मेन सोर्स क्या था, उनका जो टैक्स लेते थे किस चीज़ के ऊपर, लैंड के ऊपर, यानी कि जो किसानों से टैक्स लिया जाता था वही था एक प्रिंसिपल सोर्स ऑफ इनकम। इस क्वेश्चन का आंसर भी, भी ऑप्शन नंबर सी होगा। ये वैसे कोई कोइंसिडेंस है कि आंसर सी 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 चलते जा रहे हैं भाई। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट है the Mughal emperor who prohibited the use of tobacco was, यानी कि तंबाकू के यूज के ऊपर प्रतिबंध किस शासक ने लगाया। हालांकि काफ़ी बार मैंने देखा है कि स्टूडेंट्स इसमें अकबर को टाइप करेंगे कि अकबर सही आंसर है, लेकिन इसका सही आंसर अकबर नहीं है। चलिए पहले एक बार डिस्कस कर लेते हैं इन सब चीज़ों के बारे में। पहली बात तो ये कि टोबैको को इंडिया में लाया कौन, तो भाई पोर्चुगीज़ लेके आए थे 1605 के अंदर, यानी कि 1605 में पुर्तगाली भारत के अंदर तंबाकू लेके आए थे। ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया कि भारत के अंदर तंबाकू कौन लेके आया था, तो वो लेके आए थे पुर्तगाली 1605 में। जैसे ये इंडिया में आया, लोगों ने खाना शुरू किया, भाई ये पॉपुलर हो गया, यानी कि इसकी डिमांड बढ़ गई। फिर वहाँ के जो उस टाइम के एम्परर थे जहांगीर, उन्होंने नोटिस किया कि भाई टोबैको खाने के हार्मफुल इफेक्ट भी हैं, इसलिए उन्होंने 1617 के अंदर इसको पूरी तरह से बैन कर दिया था। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? Option number C, Jahangir. Next है which ruler issued some coin with the figure of Ram and Sita, यानी कि किस रूलर ने ऐसे कॉइन इशू किए थे जिनके ऊपर राम और सीता की प्रतिमा थी, यानी कि उनका फिगर बना हुआ था सिक्के के ऊपर। पहले आप लोग ट्राई कीजिए, फिर इसका आंसर मैं दूंगा। तो भी इस तरह से जो है उनकी आप देखते हैं प्रतिमा फिगर बना हुआ था राम एंड सीता का, तो ये इशू किए थे रूलर अकबर ने। Option number D will be the right answer. Next है, मैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाने से पहले अगर आप लोग पहली बार आए हैं चैनल पे तो Subscribe जरूर कीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। और आप लोग मुझे टेलीग्राम पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, यहाँ पर मैं लेटेस्ट अपडेट देता रहता हूँ। और अगर इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए है तो Telegram Link का ग्रुप बाई जरूर ज्वाइन करें, पीडीएफ मैं वहीं पे अपलोड करता हूँ और डेडिकेटेड अपलोड आपको हफ्ते में 4 दिन मिलेगा, टाइमिंग आप लोग देख सकते हैं। नेक्स्ट है during the Mughal rule incomplete the copper coin was known as, यानी कि एक कंप्लीट जो कॉपर कॉइन था उसको क्या बोलते थे उस समय पर भी, यानी कि उस टाइम पर 3 बेसिक कॉइन थे। कौन कौन से थे? पहला था मोहर ऑफ गोल्ड, यानी कि गोल्ड की मोहर, पहला तो ये हो गया। दूसरा था सिल्वर को रुपी, यानी कि सिल्वर का रुपी। तीसरा था दम ऑफ कॉपर, यानी कि कॉपर के सिक्के को दम बोलते थे, सिल्वर के सिक्के को रुपी और गोल्ड के सिक्के को मोहर बोलते थे। तो क्वेश्चन पूछा गया कॉपर कॉइन के बारे में, तो आंसर हो जाएगा इस हिसाब से ऑप्शन नंबर बी दम। नेक्स्ट है the meaning of word बंताई। अब इसका प्रोनाउंसिएशन कुछ और भी हो सकती है भाई, अगर आप लोगों को पता है एग्जैक्ट प्रोनाउंसिएशन तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ड्यूरिंग मिडवियल पीरियड यानी कि मध्यकालीन भारत के दौरान बंताई वर्ड किस लिए यूज़ किया जाता था? तो भाई ये वर्ड यूज़ किया जाता था system of calculating revenue. Option number B is the right answer. यानी कि रेवेन्यू कैसे कैलकुलेट करना है ये उसके लिए एक विधि थी, मेथड था। नेक्स्ट है the foundation of Mughal painting was laid by.
अब ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, इसका आंसर आप लोग जरूर दीजिएगा। अगर मैं बात करूं बारी बारी से कि अगर गार्डन का शौक किसको था, इनके फॉन्ड ऑफ गार्डन कौन था सबसे पहले भाई, वो था बाबर। इनके बाबर भारत के अंदर एक तरह से गार्डन लेके आया। गार्डन लेके आने का मतलब ये नहीं है कि भाई भारत में गार्डन नहीं था, यानी कि उस, उसको इस चीज़ों की दिलचस्पी थी। उसके बाद अगर मैं Painting की बात करूं तो Painting का शौक था ज़्यादा हुमायूं को। Literature की बात करूं तो अकबर को। इवन अकबर इलिटरेट था, यानी कि बिल्कुल अनपढ़ था, लेकिन उसको फिर भी Literature का शौक था। उसने बहुत ज़्यादा चीज़ें जो थी ट्रांसलेट करवाई थी। जो भी उसके काल में नवरत्न थे, जो उसके नौ रत्न थे, तो उनमें से जो Literature का कार्य करता था भी उनसे काफ़ी सारी चीज़ों के उन्होंने ट्रांसलेशन भी पर्शियन लैंग्वेज में करवाई थी। तो इनके Literature का शौक हुआ अकबर को। अगर मैं मोनूमेंट्स की बात करूं तो वहाँ पे हम नाम लेंगे शाहजहाँ का। अब क्वेश्चन में क्या पूछा हुआ अभी, मुगल Painting, तो आंसर हमारे सामने है, आंसर है ऑप्शन नंबर बी हुमायूं। उसके बाद है the Pahari school, Rajput school, Mughal school and Kangra school represent different style in the art of, यानी कि ये जो डिफरेंट तरह के स्कूल हैं ये किस चीज़ के आर्ट के स्कूल हैं, क्या ये आर्किटेक्चर के हैं, Painting के हैं, डांसिंग के हैं या Music के हैं। तो भाई इनमें अगर मैं बात करूँ, कांगड़ा स्कूल हो गया, मुगल स्कूल हो गया, ये सब एक तरह से Painting के स्कूल है, इनके Painting की टाइप है, क्योंकि बेसिकली कांगड़ा साइड में अगर बात करूँ तो हिल Painting के लिए काफ़ी मशहूर था भाई। तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है which one of the following musical instrument was mastered by Aurangzeb. Even कई क्वेश्चन में ये भी बोला जाता है कि भाई औरंगजेब ने Music को बैन करवा दिया था, ठीक है। इसके काफ़ी रीजन बताए जाते हैं, हर बुक में अलग अलग रीजन बताए जाते हैं, लेकिन अगर इनकेस क्वेश्चन आता है कि Music किसने बैन किया तो नाम हम औरंगजेब का ही लेंगे। रीज़न हर बुक में अलग दिया हुआ है, लेकिन अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो Music में हम लेंगे नाम औरंगजेब का। अब एक क्वेश्चन काफ़ी ट्रिकी है कि अगर औरंगजेब ने Music बैन करवाया था, स्टिल वो एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बहुत अच्छा बजाता था, तो भाई औरंगजेब बजाता था वीणा। ये वीणा का बहुत ही अच्छा प्लेयर था, ये वीणा अच्छे से बजाता था। ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि इसमें ट्रिकी क्या, ट्रिकी क्वेश्चन क्या है भाई, अगर आपको लग रहा है कि Music बैन कर रहा है तो वो वीणा कैसे अच्छी बजा सकता है, तो यही ट्रिकी क्वेश्चन है भाई। स्टिल वो वीणा का बहुत अच्छा प्लेयर था। नेक्स्ट है कौन सा राग है जो अर्ली मॉर्निंग उस समय पर गाया जाता था। तो भाई जो तोड़ी राग है, इसको तोड़ी भी बोल सकते हैं, ये जो था अर्ली मॉर्निंग में गाया जाता है ये राग। तो आंसर होगा इसका option number A. Next one is who wrote Humayun Nama. Humayun Nama किसने लिखा था भाई? तो आपको पता है कि जो बाबर की डॉटर थी, उनकी बेटी थी, नाम था उसका गुलबदन बेगम, उसी ने हुमायूं नामा लिखा था। यानी कि अगर मैं बाबरनामा की बात करूं, बाबरनामा तो बाबर ने खुद ही लिखा था, यानी कि उसकी ऑटोबायोग्राफी थी। लेकिन अगर मैं हुमायूं नामा की बात करूं तो उनकी बायोग्राफी लिखी थी गुलबदन बेगम, यानी कि उसकी बहन ने। Option number A. नेक्स्ट है who is author of Shahjahan Nama, यानी कि शाहजहां नामा किसने लिखा था? तो ये लिखने वाले थे भाई इनायत खान, क्योंकि शाहजहां भाई काफ़ी नीचे आएगा क्रोनोलॉजी की बात करूँ मैं, क्योंकि बाबर के बाद हुमायूं आया फिर अकबर, तो शाहजहां तो काफ़ी नीचे जाकर आएगा।
और बाद में 19वीं शताब्दी के अंदर इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया था ए आर फुलर ने। ये क्वेश्चन भी बहुत बार एग्जाम में आया है। पहली बात तो लिखा किसने? इनायत खान ने। इंग्लिश में किसने ट्रांसलेट किया? A R Fuller. दोनों ही क्वेश्चन के आंसर आपके सामने हैं। नेक्स्ट है Akbarnama was completed by Abu Fazl. अब एक क्वेश्चन का आंसर तो दे दिया भाई, अगर मैं पूछता कि अकबरनामा किसने लिखा है तो ये लिखा है अबू फजल ने। अब सेकंड क्वेश्चन क्या है कि वो कितने साल में कंप्लीट हुआ, सात, आठ, नौ, दस। तो ये कंप्लीट हुआ भाई सेवन ईयर्स में। अब इसके बारे में भी भाई कई मतभेद हैं, कई बुक के अंदर मेंशन किया हुआ बारह से तेरह साल। मैं बारह से तेरह साल को भी सही मानता, लेकिन ऑप्शन में भी नहीं है भाई, ठीक है ना। तो ऑप्शन में मोस्ट प्रोबेबली आपको यही ऑप्शन देखने को मिलेगा कि आपको सात को सही लगाना है, option number A. Next one is court language during the Mughal reign, यानी कि मुगल काल के अंदर कोर्ट लैंग्वेज क्या थी। तो भाई ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, ये थी Persian, option number C. Official और एडमिनिस्ट्रेशन लैंग्वेज यही थी, Persian, option number C. Next है which among the following port was called Babul Makkah, यानी कि gate of Makkah during the Mughal period. अब भी ऐसा क्यों बोला जाता था, किसी बंदरगाह को मक्का का द्वार क्यों बोला जाता था? क्योंकि भारत के सूरत से होकर, आपको पता ही है कि मक्का मदीना कहाँ है भाई, सऊदी अरब में है, तो इस पोर्ट से सऊदी अरब जाया जाता था, यानी कि सूरत से, सूरत की बंदरगाह से चढ़ के वो लोग सऊदी अरब जाते थे हज करने के लिए, मक्का के लिए, ठीक है भाई। तो इसीलिए सूरत के पोर्ट को बोला जाता था गेट ऑफ मक्का, यानी कि इसी रास्ते से होकर इनको जाना पड़ता था। नेक्स्ट वन है Mughal adopted Navroz festival from, यानी कि जो नवरोज फेस्टिवल मनाते थे मुगल, वो कहाँ से उन्होंने एडोप्ट किया था। तो अगर मैं बात करूँ ज़ोरोरास्ट्रियंस, यानी कि अगर मैं हिंदी में बात करूँ पारसी कम्युनिटी से, तो पारसी कम्युनिटी से इसने लिया था, क्योंकि ईरान की सबसे ओल्डेस्ट कम्युनिटी है ज़ोरोआस्ट्रियन, यानी कि पारसी। और ये जो था एक नेशनल फेस्टिवल घोषित कर दिया था, जो कि 19 दिनों तक सेलिब्रेट किया जाता था मुगल काल के अंदर। तो भाई ये तो थे कुछ रैंडम क्वेश्चन जो मुगल काल से Painting, Music, Administration वगैरह में पूछे जाते हैं। आपको कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप लोग कमेंट कीजिएगा, आपका डाउट दूर मैं करूंगा। तो भाई इसी तरह से वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, अच्छा ना लगे तो डिसलाइक भी करें, you have बहुत अपॉर्चुनिटीज़। और अच्छा लगे तो भाई शेयर भी करें अपने स्टडी ग्रुप में, ताकि और लोग इसको देख पाएँ। तो चलिए, thanks for watching, जल्दी मिलेंगे नए वीडियो के साथ।